असलाम अलेकूम कैसे आप सब उमेद करती हूँ अप सब अच्छे से होंगे तो देखो अभी आज का वीडियो ऐसा है कि कुछ खास नहीं है मैं देखो इसको पूछ रही कपसे खाना क्या बनाओ क्या बनाओ तो यह लगका बोलता है पुलाओ बनाओ पुलाओ बनाओ एक बो पूछ रहे है तो सकूल से भी messages आए कि अगर ऐसा कुछ है तो बत्चें को स्कूल ना बेजे अब ना कर रहे हैं कि मतलब मत नहीं बेजो आप मेरे घर में किसी को नहीं होई और मेरी मेड को वा एक है मैरी कामवली को वा है आई, फ्लू, मतलब वही जो infection है आको का उसको हु पकलूब, श करा पने, इसके पपा को फोल करी मैं दुकान पर गया मैं उनको बोली कि के देखो मैं कपडा डाल d Jingui पी घने, और इसको हो गया infection वो में को बोल रही कि मेरे को infection वहा मेरी मेट के मतलब बच्चे को भी हो गया उसके husband को भी हो गया और literally मैंने उसके आखों में देख और मैं डर गई मैं इसको लिए तू तू तीन-चार दिन आही मत अब मत आप क्योंकि मेरे घर में बच्चे उनको infection ना हो जाए तो मैंने school भी नहीं बेजा इसको इसके school से messages आए कि मतलब home work कराना है बच्चों को तो देखो भाई साब कर रहा है यह देखो home work कर रहा है असलाव अलेकुम बच्चे से आप सब उमिट करते हैं अब सब अच्चे से होगे अभी में home work कर रहा है तो यह देखो भाई साब को home work है स्कूल नहीं गया बट स्कूल से messages आते हैं everyday आते हैं तो यह सारे इसके home work है और यह सब देखो मेरे ना उपर से जाते है एक तो मैंच ना मेरे उपर से जाते है बट थैंग ओड के स्कूल से जो messages आते हैं ना वो लोग इंस्ट्रक्शन बता देते हैं कैसे करना है क्या करना है यह सब देखो आज मेरा भाई साब आज हो मक करने वाला यह सब तो किया कभीर देखो इखो यह तो करने ओण ही वह सबागर महें लोगों कभी खाना क्या बनाओ कंफिर्म करो दोनों भी ग्रीमार ला देखो फुल और तो खॉले दो भी लेकर करने दो ने वह बोला ना मेरे चल रहे एक से बोल रहे है एक तो देखो फर्माइश हो चुकी है अभी इनके लिए मुझे बनाने चिकन पुलाओं तो मुझे चिकन लेने जाना पड़ेगा अभी तो चलो चलते चिकन लेकर हाथ आते उसके बाद आपसे मिलते हैं मार मार माईशा जल्दी मार जल्दी से पप कर मुपे मार मार जल्दी मार तोके गाला उसके मुपे मार ना मार माईशा जल्दी पसे भाईया थूका मार जल्दी मार देगा या मायू मार भाईया को देव अभी थूका मत थूको नहीं गंदी अर्कत है यह थूको नहीं मारो भाईया को जल्दी माईशा मार जल्दी चल मार मार जल्दी मार मूपे मार थूकेगा ना भाईया तुम मूपे मार ना मार मारी से, देखो ही कैसे माररंपीटि करती है लड़की, तो भईया को मारी माईशा, ओ, देख भगा रहा देख भगा रहा, तो भगारा देख भगा मार माईशा तू भी मार यह लड़की यह जगड़ा करती रहती घर में बिचार है यह मेरा मार खाते रहता उससे काली हरो झालो चलो छलो यह लोगों मस्ती करने देते मैं जाती चिकन लेकर आ गई थी चिकन लगा चावल भीगा कर रख लिया था एक गंटा हो गया है मुझे यहां पर मैने आदा कीलो चिकन लिया ज्यादा ने कोई कहता है दू अब ह यहां जो नोमल पुलाव किले मसाली लगे तो प्यास काट लिया टमाटर टमाटर अभी भाई मेरे या पर तो देट सुर पाई कीलो है और किदर कितना है मुझे भी नहीं पता या मैंने खड़े गरा मसाले लिया है वनद टोटल गरम मसाला काली मेरी लॉंग लाई ची डाल चीनी जावितरी जीरा दनिया पाउडर गु के लिए यह तिकी वाली नहीं है नॉर्मल है नमक एक निम्बू और दही तो चलो अब फटाफट बना के लिए थे बच्चों को लगरी है भूप अ मैं सोची बना लेती हूं को उसका हम अगरा हो गया है उसको एक्स्रा जो हम अगा था उसने वह भी कर लिया कबीर ने कुछ नहीं बिटा है कि अगरे डेक्ची सोची पहले मैं सोची पर जूनी के चप्ती वाली डेक्ची आती पहले मैं सोची उसमें बनाओ फिर मैंने बोले जाने दो इतरा टाइम पास करने से अच्छा ज़रा फास्ट बना के लेते हैं इस पर जाबित्री डालचीनि काली मीरी सारे खड़ी डाल मासाले हां क्या हो गया माईश्याखवा अ ज exceptional घड़ मसाल है इसको पहले डालते हैं दो չुष्भू도 बहत अच्छा आता है और itel भी कोजी हो हगा नहीं थोड़ासा इसका जो खुष्भाया elder star आनट लेक्टото ए गुलाब की पती से अच्छी खुषबू आती है तो एसे दालते है तो उसे क्या ही गळगी फिर खाने में खुषबू-खुषबू हो जाता फिर पेट भर जाता वैसा नहीं चाहिए उसके बदी गुलाब की पती राले का बहुत अच्छा थेस्ट आता है खुषबू अच्छा अब युदक कोफास का थुड़ा भून कर लेते हैं तो यहां पर मैंने प्याज रखा है बुनने बट मैं इसी के साथ सत आलू भी आट कर जाए प्याज भी भूने जाएगा जाती साहीः बूने बूने अच्छा भी आख़ए बूने का अलुए नहीं चाहिए अ ऑनलो कि मेम पयाज के और मेद्गी मंदले अब द कुछ recommend मतली कि बography be खुब्साला आपकों जाय का दो जाए कर दक तो刘्या करें है चाज़ कित मुद्दी को आपके कुरा द ज कुछ टिनिक फूला। अबक्दा रखो जाएम अनौर्मल ब्राउन करने हैं थोड़ा सा वनलब टेस्ट वो थोड़ा सा वद्राग लेसें तो वे सब पीस कर मैंने मसाला बनाखे डाला था और यह नॉर्मल है इसको नमकीन पुला भी बोलते हैं अकनी भी बोलते है अच्छी यकले अकनी मिर्ची को मैंने खुआ कर रिके लिया हुआ है और यह बहुत अच्छा बहुत जल्दी बनता बहुत अच्छा टेस्ट भी आता है अब यह पर मैंने चिंजर गरलीक डाल दिया है मिर्ची डाल लिया है अब मैं पड़ा लोगी चिकन इस थी पेशके अच्छा के लिए हुआ है अब मुझे चिकन के साथ आज कलेजी आए जब किमेर अच्छा यह का कि चिकन का मुझे बल्कुल भी पसंद नहीं है पता निवको मेटी मेटी लगती है बट पर भी आगया तो मैं तो चोचे भी उड़ लेतinya पीर लेती आँ आप इसमें आप करेंगे मसाला यह गरम मसाला है जीरा धनिया पाउडर सॉल्ट अद्च बहुत सारी लोग ना अकनी में टमाटर नहीं डागते हैं बटमाटर का बहुत अच्छा टेस्ट आते हैं कलार्फुल थोड़ा सा लाल एक दिककर आता है टेस्ट भी अच्छा आता है माईशा चिलारी देखो अधर क्या हूआ मेरी बेटी बालकली में खड़ी हो गई उपर जाली पर और चिलारी जोर जोर से जो मैंने निम्बू और गुलाब की पती रखी हूँ यह मैं अभी नहीं रालूगी जब मैं पानी एट करूगी तब मैं बो डालेंगे अब मैं इसको मिक्स कर लिया है अब मैं इसको थोड़ा स्लो पे पकाऊंगी पानी बिल्कुल भी मैं एटनी करूगी क्योंकि चिकन से पानी चूटता है चिकन से पानी चूटता है यहां पे मैं इसको स्लो करके 5-6 मिलड में पकाऊंगी अभी चलो देखते हैं भई पानी चूटा यहां पानी चूट गया इसले पानी नहीं एक भाप में आली बहुत अच्छा घर गया है चावल में और पकेगा तो एकदम आलू शौक हो जाएगा यहां पर मैं पानी चूखाऊंगी नहीं अभी यही इस टेश में आर डालूंगी दही मैं करसूरी मेती नहींगी डालग्री नहीं लए पाती किया तो करते अधिसिश करे इन तो क्लast में न 넘च रोटकी सड़ सब हो जो दो दूटमेर न कोदमिर काट के लेती हो थोड़ा फास्ट पेस को थोड़ा हलका साइग धरी भाप लगने दोंगी थोड़ा कोदमिर काट के लिती हो आपना ने कोदमिर भी काट लिया पाने याट करनी मैं इसमें अभी पानी दो बिटा थोड़ा अनकर लाथ यहां पैमें थोड़ा और पानी डालूंगी मैंने पूरा नहीं डालूंगी आदा ही डालूंगी इसमें जल्दी बनता है ज्यादा नहीं मतलब 10-15 में यह पुलाव बनके रेडी हो जाता है जल्दी बनना बोले तो जटपट बनने वाला पुलाव और बहुत टीस्टी भी लगता है खाने में अब यहां पर मैं गुलाव की पत्ती याट कर गया थोड़ा सा कोथ में पुदीना नहीं है मेरा एक्चली पुदीना खतम हो गया और जो मेरे जार मैंने जिसका पुदीने का जार लगा इती उसमें अभी पुदीना नहीं आ रहा क्यूंकर मैंना अल्रेडी सब काट लिया अब यहां पर इसको इपांच मिनिट के लिए छोड़ूंगी मैं ताकि पानी ज़रा अच्छे से अब उलते हो बॉल हो जाए पर पानी गरम हो गया अब इसको श्मो करेंगे और चावाल एट करके लेए ताकि मैंने एक घंटा पूरा अच्छा इसको भिगा के रख दी बासमती राइसली मेंने कि पुलाव अगरा थोड़ा पासमती में अच्छा लगता है अ कि बहुत लोग क्या करते हैं जिनको नहीं पता वह बासमती चावल नौर्मल चावल भी दाल निके अथ्यागते इसको ऐसे कच करते रहते उन्हों को यह नहीं बता कि चावल एक बर पुलाओ या बिर्यानी में बिर्यानी तो नहीं कि पुलाओ ज्यादा चलाने चावल टूटते हैं तो हमको चावल को तोड़ना नहीं है बस यह मैंने डाल विया यह मैं हलका चला लिया तक ही जो मसाले नीचे वह उपर आ जाए अब इसी स्टेट पर मेरे गैस पास कर दिय स्टेट अब मैं धकन लगा दूगे इसको अब डीकते हैं जो कर दोंगे और साइट है क्योंकि चावल टूटे ना पानी का मूआ एक को चावल अब मैं इसको क्या करूंगी श्लोपर अभी मैं इसको यह इतना पानी के साथ कव्या है सुने स्लोपर इसकी अबिदम रख कि अर्य सृरि मुझे बहुत मेरी माने बूला था कि देख ची पैसे कि अच्छा नहीं होता है तो सृरि मैं भूल गई थी हो जाता है कभी-कभी लिए हो जाता है हो जाता है अप मेसे बत्रटे को चाई पीन एक video को में अशक भोड़ Nest Double यहां मैं उसके लिए चाई गरम करने रदी और यह थोड़ा हलकाल का ताकि जो नीचे मसाला है वो उपर आज़ा तो यह हो गया है अभी आदत है न वह थक्षट करने की तो जल्दी जाएगी नहीं कि आपने की बर्कत दूर जाती है मैंने सुना है तो चलो यहां पर मैं इसको दंपर रखूंगी यह दूर म्री पहल अलो जाता है यह हूँ आपने कुछ वजन अभी मैं इसको दंपर मुझे रखनाय मैं को दौआ दौए यह त यह तवा यह अभी अराम से दस मिनिट दम पर रहेगा न आपने अब हो जाएगा यहां पर मैंने फास कर दें क्योंकि अभी तवा ठंड है इस निल्लाह एक पांच मिनिट फास पर रखोंगी ताकि तवा गरम हो जाएगा इसके बद में स्लो कर दूंगी जो करके मैं इसको 10 मिनिट एक मतलब दस मिनिट दम लगांगी पूरा तो यहां पर तवा देखो गरम होने लगा है तो मैं आपर यह सेच पर एक दम इसको स्लो पर अब दस मिनिट छोड़ दूंगी आपर मैंने ग्यास ओफ कर लिया है और भाप निकलने लगा है नीचे से माशालला इतना पॉफेक्टली कुख हुआ है देखो गरम बहुत गरम है बहुत ज्यादा गरम है तो एक दम पॉफेक्टली बना हुआ है चुटा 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 है चावल पूरा तो देखा किता सिंपल था बहुत जल्दी जटपट में बन गया पुलाओ तो चलिए आज का विलोग यहीं एंड करते है दुआ में याद रखेगा लाफेस